हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक से तीन साल के बच्चों के बूट्स। लंबाई में इनको अगर हम नापते हैं तो ये चार इंच के करीब होते हैं। दोनों बूट्स लंबाई में समान हैं। एक बार मैं आपको नाप के दिखा देती हूँ। अगर हम इन्हें चौड़ाई में नापेंगे तो चौड़ाई में भी दोनों बूट्स की चौड़ाई चार इंच के करीब आती है। और बनने में बहुत आसान, देखने में बेहद सुंदर, पहनने में आरामदायक होते हैंगे। अगर आप इनको स्ट्रेच करेंगे, खींचेंगे तो ये स्ट्रेचेबल हैं, लचीले हैं। एक इंच लंबाई इनकी और बढ़ जा सकती है, तो इसलिए ये एक से तीन साल के बच्चे आराम से इनको पहन सकते हैं। और इनको बनाने में खर्चा आया है मात्र पंद्रह रुपये। हुई ना हैरानी, आप बना के देखिए, मात्र पंद्रह रुपए का खर्चा और इनका वजन है पंद्रह ग्राम। दोस्तों, जिन्होंने अभी-अभी क्रोशिया स्टिचेस सीखनी शुरू की हैं वो भी इसको आसानी से बना सकते हैं। तो beginners फ्रेंडली हैं ये बूट्स और बनाने में तो आसान है ही। बेसिक स्टिचेस का वीडियो मैं आप सबके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट के जरिए, जिसे देख के आप स्टिचेस की जानकारी ले सकते हैं, जिससे आपको आगे प्रोजेक्ट्स बनाने में बहुत आसानी होगी। तो फ्रेंड्स देखिए, बहुत ही सुंदर से बूट्स, आप अपने मनपसंद तीन कलर लीजिए कोई भी और इन बूट्स को बना सकते हैं। आप चाहे तो एक या दो कलर में भी बना सकते हैं, लेकिन ट्राई कलर, तीन कलर में ये ज़्यादा सुंदर लगते हैं। Farishta Craft में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, इन बूट्स को बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन कलर के यार्न बॉल लिए हैं और ये बेबी सॉफ्ट यार्न बॉल है वर्धमान के। और यहाँ क्रोशिया हुक साइज 3.75 मिलीमीटर का मैंने यूज़ किया है। और एक हमें टेप्स्ट्री नीडल, स्वेटर सिलने वाली मोटे नक्के की सुई चाहिए रहेगी और एक कैंची चाहिए रहेगी धागों को काटने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैं गहरे नीले रंग को लेते हुए सबसे पहले पांच चेन बनाऊंगी। इस प्रकार से धागा लेना है और तर्जनी उंगली में लपेटना है। क्रोशिया हुक का मुंह अपनी फेस की साइड रखते हुए इस प्रकार से धागे को लेना है और एक चेन बनानी है। तो यहाँ हम पांच चेन बनाएंगे। ये एक चेन, दूसरी चेन, तीसरी चेन, चौथी चेन, पांचवी चेन। पांच चेन बनाने के बाद सबसे पहली वाली चेन में जाके एक स्लिप स्टिच कर देंगे, जिससे आपका एक सर्कल बन जाएगा, राउंड बन जाएगा। अब आपको इस सर्कल के अंदर काम करना है। तीन चेन बनाएंगे, तीन चेन आपका एक डबल क्रोशिया गिना जाएगा और सर्कल के अंदर दो डबल क्रोशिया और बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया और ये दूसरा डबल क्रोशिया। तो ये तीन डबल क्रोशिया बने। तीन डबल क्रोशिया के बाद दो चेन बनाएंगे और फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक डबल क्रोशिया, दूसरा डबल क्रोशिया और ये तीसरा डबल क्रोशिया। फिर दो चेन बनाएंगे, फिर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस प्रकार हमें छह बार करना है, तभी hexagonal फर्स्ट राउंड हमारा पूरा होगा। hexagonal का मतलब होता है षटकोणीय, आपके छह कॉर्नर बनेंगे। षट मीन्स छह, तो छह कॉर्नर आपके तैयार होंगे पहले राउंड में, तीन डबल क्रोशिया दो चेन करते हुए। कितना आसान है फ्रेंड्स पहला राउंड। इसी तरह से हमें बाकी के राउंड्स भी बनाने हैं। हर राउंड को आप ध्यान से देखें। आशा करती हूँ दोस्तों आपने Farishta Craft चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर रखा होगा। अगर नहीं किया, पहली बार आप चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और साइड में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करने से मेरे वीडियो के ट्यूटोरियल आपको सबसे पहले मिला करेंगे और टाइम से मिला करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे आखिरी में हम स्लिप स्टिच कर देंगे जो हमने तीसरी चेन बनाई थी उसमें जाके। तो ये हमारा पहला राउंड यहाँ पर पूरा हो जाएगा। छह कॉर्नर्स बन गए हमारे, षट कोण बन गया, छह कोने बन गए। तो फ्रेंड्स आखिरी में एक चेन बनाएंगे और धागे को लंबा खींचेंगे और कैंची से काट देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, जो बचा हुआ धागा है उसमें हम इस प्रकार पीछे की साइड में एक गठान लगा लेंगे, जिससे हमारा सर्कल ढीला नहीं होने पाएगा और जो बाकी बचे धागे हैं उनको बैक लूप्स में क्रोशिया की मदद से हम छिपा देंगे और बचे धागों को कैंची से काट देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम हल्के नीले रंग का इस्तेमाल करेंगे, आसमानी रंग का। तो देखिए इस प्रकार से तर्जनी उंगली इंडेक्स फिंगर में धागे को लपेटेंगे और एक किसी भी कॉर्नर में हम क्रोशिया हुक को इस प्रकार रखेंगे और नए वाले धागे को आगे की ओर लेके आएंगे और तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाने के बाद सेम नीचे वाले होल में हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक चेन आपका एक डबल क्रोशिया गिना जाएगा, तो तीन डबल क्रोशिया बन गए आपके और दो चेन बनाएंगे। फिर सेम नीचे वाले चेन स्पेस में फिर से तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक डबल क्रोशिया, ये दूसरा डबल क्रोशिया और ये तीसरा डबल क्रोशिया। तो ये आपका एक कॉर्नर और बन गया। अब जो हमारा कॉर्नर का चेन स्पेस है, जहां हमने दो चेन बनाई थी, उसकी खाली जगह में जाके फिर से तीन बार डबल क्रोशिया करना है और फिर दो चेन बनानी है और फिर सेम नीचे वाली चेन स्पेस में हमें तीन बार डबल क्रोशिया और कर लेना है। तो पहले राउंड के छह कॉर्नर्स जो हमारे बने हैं, प्रत्येक कॉर्नर के ऊपर हमें फिर से छह बार और कॉर्नर बना लेने हैं और दूसरे राउंड को इस प्रकार करते हुए हमें पूरा कर लेना है।
देखिए दूसरा राउंड पूरा हो चुका है। लास्ट में जो सबसे तीसरी वाली चेन है उसमें जाके स्लिप स्टिच कर देंगे। अब एक चेन बनाएंगे, लूप को लंबा खींचेंगे और कैंची से यहाँ पर हम धागे को कट कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, गठान लगा देंगे धागे को काम के पिछली ओर। और अब देखिए फ्रेंड्स, छह भुजाएं, छह कॉर्नर्स बनके हमारे तैयार हो गए। अब हम इन छह कॉर्नर्स पे काम करेंगे तीसरे राउंड में। यहाँ पर मैंने कलर सी ग्रे कलर का इस्तेमाल किया है। इस प्रकार से क्रोशिया हुक को लेंगे और उंगली में धागे को लपेटेंगे। कॉर्नर के अंदर से क्रोशिया हुक को इस प्रकार रखेंगे और धागे को पीछे से आगे की ओर लाके तीन बार चेन बनाएंगे और सेम चेन स्पेस में हम दो बार डबल क्रोशिया और बनाएंगे। जो आपने एक चेन बनाई है वो आपका एक डबल क्रोशिया काउंट होगा, तो ये आपके तीन डबल क्रोशिया बने। अब फ्रेंड्स ध्यान से देखें, यहाँ पर यहाँ पर हमें कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर नहीं बनाना। अब हम कॉर्नर के आगे जो खाली जगह है वहां पर तीन बार डबल क्रोशिया करेंगे और अब हम कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर बनाएंगे। पहले हमें कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर नहीं बनाना। इसी प्रकार से आखिरी में भी हम कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर नहीं बनाएंगे। तो यहाँ कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर बनाएंगे और कॉर्नर के जो बीच की जगह है उसमें हम तीन बार डबल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए, जैसे मैं समझाती हूँ आपको, तीन बार डबल क्रोशिया, तीन बार डबल क्रोशिया, कॉर्नर पे कॉर्नर, फिर तीन बार डबल क्रोशिया, फिर कॉर्नर पे कॉर्नर करते हुए हमें आखिरी में फिर तीन बार डबल क्रोशिया करना है कॉर्नर पे, कॉर्नर नहीं बनाना है। ये देखें इस प्रकार। तो ये तीन डबल क्रोशिया शुरुआत में किया, तीन डबल क्रोशिया हमने आखिरी में किया। अब यहाँ पर हम एक चेन बनाएंगे, धागे को लंबा खींच के कैंची से काट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये इस प्रकार से हमें नजर आएगा HEXAGONAL शेप में, षट भुजाकार, षटकोण। तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं कलर ए गहरे नीले रंग का इस्तेमाल करते हुए उसको तर्जनी उंगली में लपेटते हुए पीछे से आगे की ओर लाऊंगी और चार चेन बनाऊंगी। एक, दो, तीन और ये चौथी चेन। चार चेन बनाने के बाद जो हमने तीन डबल क्रोशिया किए थे उसके बीच का जो खाली जगह है उसमें फिर से हम तीन बार डबल क्रोशिया करेंगे। फिर जो तीन डबल क्रोशिया किए हैं उनके बीच की खाली जगह में फिर से तीन बार डबल क्रोशिया करेंगे। ये एक डबल क्रोशिया, ये दूसरा डबल क्रोशिया और ये तीसरा डबल क्रोशिया। और कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर बनाएंगे। जो हमने ग्रे कलर का कॉर्नर बनाया है कलर सी से, उसके ऊपर फिर से हम कॉर्नर बनाएंगे।
तो कॉर्नर के बीच जो हमने तीन डबल क्रोशिया किए हैं उनके बीच की जगह को हम तीन बार डबल क्रोशिया करते हुए भरेंगे और कॉर्नर के ऊपर यहाँ कॉर्नर बनाएंगे। जिस प्रकार मैं कर रही हूँ आपको भी उसी प्रकार से करना है। तो ये कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर बना। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये जो आपने चार चेन बनाई है वो आपका एक चेन स्पेस बन गया। इस प्रकार करते हुए आपको कॉर्नर पे कॉर्नर और तीन जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, दो बार तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो करके थोड़ा लंबाई में बढ़ा के मिलती हूँ मैं। देखिए फ्रेंड्स, आखिरी में भराव किया तीन बार डबल क्रोशिया बनाते हुए और यहाँ पर एक चेन बना के सबसे आखिरी के जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बना देंगे। जैसे हमने पहले चार चेन बनाई थी, यहाँ हम एक चेन बना के डबल क्रोशिया बनाएंगे, जो हमारा चेन स्पेस बन गया, खाली जगह बच गई जो हमारी, उसको हम आगे भरेंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको बूट का शेप दिखाते हैं, जो अब थोड़ा सा बूट शेप नजर आने लगेगा। अब यहाँ एक चेन बनाएंगे, लूप को लंबा खींचेंगे और धागे को कैंची से काट देंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स, ये बूट का शेप आपको दिखने लगा। जैसे जैसे लंबाई बढ़ेगी बूट का शेप और सही तरीके से नजर आने लगेगा। तो इसको आप चौड़ाई लंबाई में बढ़ाना चाहें तो और ज़्यादा राउंड्स बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ हम आसमानी कलर का इस्तेमाल करेंगे, कलर बी का। इस प्रकार से एक स्लिप नॉट बना लेंगे। और अब हमने जो चार चेन बनाई थी, वो जो हमारी खाली जगह बनी है जिससे चार चेन से, वहां पर हम तीन बार चेन बनाएंगे, जो आपका एक डबल क्रोशिया गिना जाएगा, और उसी चेन स्पेस में दो बार डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो आपके ये तीन डबल क्रोशिया बन गए। जिस प्रकार नीले रंग से आपने तीन बार डबल क्रोशिया दो बार किए थे, अब आप आसमानी रंग से कलर बी से तीन बार डबल क्रोशिया तीन बार करेंगे। ये दूसरी बार करेंगे तीन बार डबल क्रोशिया खाली जगह में, और फिर ये तीसरी बार तीन बार डबल क्रोशिया करेंगे खाली जगह में। पीछे जो धागा निकलता है उसको हमेशा साथ लेके चला करें, जिससे आपके काम में मजबूती आएगी। तो ये तीन बार डबल क्रोशिया करने के बाद कॉर्नर पे कॉर्नर बनाएंगे, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया करके यहाँ हमारा पहला कॉर्नर तैयार होगा। फिर देखिए फ्रेंड्स, तीन डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया तीन बार, कॉर्नर पे कॉर्नर, तीन डबल क्रोशिया तीन बार, कॉर्नर पे कॉर्नर करते हुए अंत तक आ जाएंगे हम। लास्ट में थोड़ा सा बनाने के बाद मिलती हूँ मैं आपको।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक चेन बनाएंगे और धागे को काट देंगे कैंची से और बचे हुए धागे को काम के पिछली ओर बैक लूप्स में क्रोशिया हुक की मदद से छिपा देंगे और बाकी बचे धागे को यहाँ हम कैंची से काट देंगे। एक दो बार बैक लूप्स में से निकालेंगे तो धागा आपका छिप जाएगा और काम में भी मजबूती आ जाएगी। अब देखिए फ्रेंड्स, ये इस प्रकार से बनेगा, षटभुजाकार, षटकोणीय, HEXAGONAL. इसको अगर हम टेप से मापेंगे तो ये चार इंच के करीब आती है इसकी लंबाई, और अगर हम इसको खींच के नापेंगे तो ये एक इंच और बढ़ जाएगी, पाँच इंच के करीब हो जाएगी। ये फ्लेक्सिबल होता है, लचीला होता है। बाकी निर्भर करता है आपका हाथ कैसे चलता है, आप ढीला बनाते हैं स्टिचेस को या टाइट बनाते हैं। नॉर्मल बनाया करें, ना ज़्यादा ढीला ना ज़्यादा टाइट। तो फ्रेंड्स देखिए, अब ऊपर का हिस्सा बनाने से पहले हमें बूट को गोलाकार शेप देना है, आगे की ओर से पंजा बनाना है हमें। तो पंजा बनाने के लिए क्या करना है, हमें कलर बी का इस्तेमाल करना है, हल्के आसमानी रंग का इस्तेमाल करना है। सुई में धागे को डालना है और देखिए धागे को लंबाई अनुसार काट लेना है। पीछे एक गठान लगा देनी है। अब हमें अपने काम को उल्टी साइड रखना है। इस प्रकार उल्टा करते हुए काम को सिलाई करनी है, इस प्रकार नहीं। सुई का मुंह अपनी ओर लाएं और इस प्रकार से प्रत्येक नीचे वाली स्टिच में आपको सुई को लेना है। सबसे पहली बार आप इस प्रकार से लें, धागे का जो प्लाई होता है उसके बीच में से लें, जिससे धागा आपका मजबूत हो जाएगा, निकलेगा नहीं। और अब आगे की प्रत्येक स्टिच में आपको इस प्रकार सुई को लेना है, जिस प्रकार मैं आपको दिखा रही हूँ। पहली वाली जो स्टिचेस हैं उसमें से आपको सुई को लेते हुए, सुई को पिरोते हुए निकाल लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, धागे को जब हम खींचेंगे तो एक गोलाकार आकार ले लेगा। ये ये पाँव का पंजा बन रहा है आपका।
अब इस प्रकार एक दो बार खींचते हुए धागे को गठान लगाएंगे, पहली वाली स्टिचेस में से निकालते हुए। ये एक गठान, ये दूसरी गठान। गठान लगाने से मजबूती आ जाएगी क्योंकि ये अगला भाग है तो वहां मजबूती होना जरूरी है। तो सिलने के बाद अब हम क्रोशिया से जो हमारी खुली जगह है उसको सिलेंगे, पाँव का जो निचला हिस्सा है उसको सिलेंगे। किस प्रकार सिलना है, सबसे पहले एक स्लिप नॉट लगानी है। हाँ, जो हम सिलेंगे वो हम क्रोशिया हुक की मदद से सिलेंगे। किस प्रकार, ये देखिए। ऐसे भी सिलाई होती है कि आपको पता है, स्लिप नॉट को पीछे से आगे की ओर लाना है और इसको सिंगल क्रोशिया कर, एक चेन बना के सिंगल क्रोशिया करना है, दोनों ओर से एक एक स्टिच लेते हुए और इसे सिलते जाना है, स्टिच करते जाना है। जो भी टाँके हैं आगे के वो दोनों ओर से आपको पहले पहले टाँके लेने हैं और इस प्रकार से क्रोशिया हुक से सिंगल क्रोशिया करते जाना है आगे की प्रत्येक स्टिच में। ऐसा आपको आखिरी तक करना है। ये देखिए, सबसे पहले मैं लेंथ वाइज जो हमारी लंबाई है उसमें सिंगल क्रोशिया करेंगे, दोनों ओर से एक एक स्टिच लेते हुए और लंबाई को ज्वाइंट कर लेंगे। कॉर्नर तक आके हमें इस प्रकार करना है। ये देखिए कॉर्नर में आ चुके हैं हम। अब हम लंबाई अनुसार सिलेंगे। जो हमारा एड़ी का हिस्सा है अब हम वहां पर सिंगल क्रोशिया करते हुए इस प्रकार से सिलाई लगाएंगे क्रोशिया से, जिससे एक मजबूती आएगी। आप चाहें तो सुई धागे से भी सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन मैं क्रोशिया से इसको बंद कर रही हूँ, सिल रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लास्ट में आके इस प्रकार से हमें सिंगल क्रोशिया करके एक चेन बनानी है और लूप को लंबा खींच के कैंची से उसको काट देना है। तो अब मैं सीधा करके आपको बताती हूँ फ्रेंड्स बूट को। बहुत कंफर्टेबल है ये, हाथ में लेने में भी, दिखने में सुंदर, पहनने में तो आरामदायक होते ही हैं क्योंकि ये बेबी सॉफ्ट वर्धमान वूल है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये आपकी एड़ी बन गई एड़ी को हमने सिल लिया और ये बूट आपका इस प्रकार से खड़ा हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, लंबाई को बढ़ाएंगे। यहाँ मैं ग्रे कलर, कलर सी का यूज करूंगी और इस प्रकार से लंबाई में बूट को बढ़ाऊंगी, बूट का किनारा बनाऊंगी। तो किनारी बनाने के लिए, एजिंग करने के लिए हम इस प्रकार स्लिप नॉट बनाएंगे। स्लिप नॉट को पीछे से आगे की ओर लाएंगे और यहाँ पर हम तीन चेन बना लेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाने के बाद जो नीचे की स्टिचेस हैं उसमें हमें एक बार डबल क्रोशिया और करना है। तो आगे की नीचे की जितनी भी स्टिचेस हैं वो प्रत्येक स्टिच में हमें जाके दो बार डबल क्रोशिया कर लेना है। तो इस प्रकार आपको करते हुए पहले राउंड को पूरा करना है। एक बात का खास ध्यान रखें, जितनी स्टिचेस आपकी यहाँ पर हैं डबल क्रोशिया की उतनी ही दूसरे बूट में भी आनी चाहिए। तो राउंड को कंप्लीट करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, लास्ट में एक स्लिप स्टिच करके एक चेन बनानी है। अब ध्यान से देखें फ्रेंड्स, यहाँ पर हम जो डबल क्रोशिया स्टिच है उसमें आगे की ओर से इस प्रकार स्टिच को लेंगे और फिर दूसरी स्टिच में पीछे से इस प्रकार से स्टिच को लेके डबल क्रोशिया करेंगे। तो एक बार आगे से स्टिच को लेके डबल क्रोशिया करना है, फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया कहते हैं इसे। और दूसरी स्टिच में स्टिच को पीछे से लेके डबल क्रोशिया करेंगे जिसे बैक पोस्ट डबल क्रोशिया कहते हैं। तो एक बार नीचे की डबल क्रोशिया स्टिच में फ्रंट साइड से और एक बार बैक साइड से लेके आपको फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट डबल क्रोशिया करते हुए राउंड को कंप्लीट करना है। ऐसे दो राउंड आपको और बनाने हैं, तो कुल आपके तीन राउंड बनेंगे जिससे आपकी किनारी बन जाएगी बूट की ऊपर लेंथ वाइज। तो देखिए फ्रेंड्स, बूट लंबाई में बढ़ चुका है। एक बार यहाँ पर हम स्लिप स्टिच कर देंगे इस प्रकार से और एक चेन बनाएंगे, लूप को लंबा खींचेंगे, कैंची से काट देंगे धागे को। तो ये हम जो धागा बचा है उसको पिछली ओर एडजस्ट करेंगे काम के। तो बूट्स बनके आपके तैयार हैं फ्रेंड्स। ये हमने एक से तीन साल के बच्चों के बेबी बूट्स बनाए हैं। एक बार किनारी गिन लिया करें। यहाँ पर कुल दस फ्रंट पोस्ट बैक पोस्ट मिलाकर बने हैं। दोनों पाँव में तकरीबन सेम होने चाहिए।
जिससे बूट ढीला कसा नहीं होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हाथ में उठाने में इतने मुलायम से प्रतीत हो रहे हैं ये, क्योंकि ये बेबी सॉफ्ट वूल के बने हैं। वूल बहुत अच्छा होता है Vardhman Baby सॉफ्ट, लेकिन आप कोई भी वूल यूज कर सकते हैं, कोई भी रंग इस्तेमाल कर सकते हैं। बूट्स अच्छे लगे हों तो एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स। इन बूट्स को फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, फ्रेंड्स को गिफ्ट भी कर सकते हैं, जिनके बेबी अभी-अभी हुए हैं उनको आप ये बना के दे सकते हैं। साइज में बड़ा भी कर सकते हैं, राउंड को बढ़ा के। Farishta Craft चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thanks for watching Farishta Craft and happy crocheting friends.